हाई आप देख सकते हैं आज की क्लाइन के बाल बहुत ही फ्रीजी है और बीच बीच में बहुत ही ब्रेकेश है और फ्रीजी भी है बिल्कुल आन्मेनेज़ेबल है ऐसे तीन बालों में मल्ती लेयर्स करना तो बहुत ही मुस्किल होती है बत कोई वाइद ने गाईस हम दिखाते हैं एंट में रिजल आप लोगों को कि पतले बालों में वी रिजल कितने अच्छा आते हैं और कितना अच्छा खटिंग हो सकते हैं तो आप लोग सुरू से आन तक वीडियो में जरूर बने रहेगा गाइस में सबसे पहले हमने बालों को गिला कर दिया गिला करना इसलिए जरूरी है हमें सेक्षन बहुत ही नीत निकलने का जरूरी है एक तो मैम की बाल बहुत ही तीन है फाइन है और फ्रीजी है तो हमें सेक्षन नीत निकलने के लिए ह इतना निकालने का जरूरी है, अब step by step हम बिल्कुल सहारे बालों में पतले पतले section लेके हम cutting करेंगे, क्योंकि जितने पतले बाल होते हैं, फ्रीजी होते हैं और breakage hair होते हैं, हमें बहुत द्यान से cutting करना होते हैं, हम मोते मोते layers नहीं ले सकते हैं, बिल्कुल पतले पतले section by section लेके हमें cutting करना होते हैं, क्योंकि जितने बालों में होते हैं, बिल्कुल भालों में करना होते हैं, कर दो कर दो कर दो कर से कह तो ऊस्ट्राइश हमारी कर्टिंग अल्मास्त हो गया है वस फ्रॉं पर रहे गया और जो फ्रॉं पर रहे गया हूँ भी कर दिया कद और कर गया भी हम थोड़ा से मिलाएंगे और थोड़ा कि सफेंगर से मिला मिला के हम ए Carmen करेंगे और करते के बाद मिलते हैं गए इस की दिखाते हैं किसे रिजाला या आप लगों को बिल्कुल ऐसे ही सारो तरफ से एंगल मिला के हम कटिन करेंगे क्योंकि हमने मैम का बालो में माल्ति लेयर्स हेर क्रेट किया है क्युमा करेंड करेंट नार या इंगल में माल्ति लेयर्स पर देमें मैं मैं माने या अधिक्त हें अधिक है चैसे बाद हम हाध से खोलेंगे और हाथ से खोलने के बाद फिर टी तेकाते हैं गाईस जो घाइस अभी हमने हाथ सी भी खोल दिया और खोलने के बाए इंड इस दा फाइनल डिजल आज की आज की वीडियो आप लोगों को पैसन आया अगर वीडियो को पैसन आया एक लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं केफली सस्क्रा कर दिजिए हैं जन्स फोड़ से एंस झाल से ने नेग्स लोग खोगो reasons